हुआ है प्रेंट्स मैं दिपक बोल रहा हूँ रॉम स्टॉक गुरु दिपक चैनल से अगर आपको स्टॉक मेर्केट सीखना है और या टेक्निक अलसे सीखना है हिंदी में तो यह हमारा चैनल देखते रही है और जो नुव विजिटर है वह यह चैनल को सब्स्राइब कीजि मिलने के रिए है आज का अपना टॉपिक है गुज़रात एलेक्षिन का हमारे स्टॉक मर्केट के ऊपर क्या impact होगा तो हम लोग देखेंगे कि गुद्राद election में क्या हो सबता है, market उपर जाएगा, नीचे जाएगा, या बढ़ा आशर होगा, या कम आशर होगा, investor को क्या करना चाहिए, trader को क्या करना चाहिए, या future option में जो trading करते हैं, उनको क्या करना चाहिए, हम आगे देखेंगे, उसके पह डेट जो है लोग देखेंगे तो जो एलेक्शनी है दमा फेरा ही बाल ना उसके बाद आने वाला जो ट्रेडिंग वाहने उसके ऑपर थोड़ल सट्रेंग लेंपेक्ट होगे उसके बाद भी इजिट बाल को टो खूंज के इंपेक्ट होगा लेकिन सबसे ज्याद हरो होगा जब 18 तरिक को जब एलेक्शन का रिजल्ट आउट हो जाएगा तो उसके उपर अपने मार्केट के उपर इंपेक्ट हो सकता है तो हम लोग देखेंगे कि इलेक्शन का मिस्क आगे कैसा इंपेक्ट होगा में पार्टी इन इलेक्शन बीजेपी और कॉंग्रेस दोनों में ही सबसे ज़्यादा इसमें टगकर है तिसरे पार्टी कोई दीख नहीं रहा कि गुजरात इलेक्शन में कोई रहेगा issue of election क्या issue है के दोनों party मैदान में आये BJP का issue है कि growth, विकास और उनको experience है जो गुजरत में इतने साल से उनका राज्य चल रहा है दुसरे और Congress जो BJP के अगेंस है उनको issue है जो इसका है पार्टीदार का demonetization और GST जिसमें ओ करे कि BJP ने properly implement नहीं किया तो वो issue लेके दोनों एक पार्टी एक दूसरे के सामने कड़ी है probability of union कितना है as per news challenge या फिर जो भी news आ रहे है वो बोल रहे 50-50% बड़ थोड़ा BJP के तरब दीख रहा है क्योंकि वो ruling party है वाकी और तोड़ा उनका यह दीख रहा है लेकिन लोग बोले Congress का भी chances है तो हम लोग समझते कि 50-50% है लेकिन आप भी comments करके नीचे बताएंगे बताओ कि आपको क्या लगता है BJP आएगे या Congress आएगा आप comments वाक के नीचे लिख देना प्लीज तो हम लोग देखते हैं अगर इस दोनों में से कौन से party आते हैं तो क्या impact होगा अगर BJP आगे तो win होगे तो market के लिए वो positive है क्योंकि BJP का central में भी government है और 2019 में जो election आने वाले central government के तो उसके लिए वो help हो जाएगा इसके लिए अगर BJP आते हैं गुजरत में तो market उसके लिए बहुत positive ले सकता है अगर Congress आगे तो market उसको negative ले सकता है क्योंकि BJP का central में जो majority है वो कम हो सकता है राज्य समा में और दुसरा कि जब लोग समा के election आएगा 2019 के तभी इसका impact आज जाएगा जब लोग समा के sit कम हो सकते हैं एडर के वज़े से market नीचे आ सकता है अगर Congress government आती है तो अगर milli jury सरकार आती है तो भी market को अच्छा नहीं लेगा क्योंकि clear voting इसमें नहीं रहेगा तो market को एक तो single government चाहिए हो भी बीज़ेपी होगा तो ज़्यादा अच्छा है और नहीं रहेगा तो market negative impact कर सकता है पास एलेक्शन या इवन थे उनका देखेंगे कि बीज़ेपी का एलेक्शन का इंपेक्ट क्या होगा उसके पहले वाले जो एलेक्शन थे उनका एवन थे उनका क्या इंपेक्ट हुआ था जैसे कि 2009 में कॉंग्रेस गॉर्मेंट विन हुआ था तभी मार्केट 900 पॉइंट उपर गया था लेकिन यह देखें कि अगर आप ग्राब देखेंगे तो पहले जो डिस्काउंट नहीं होती जो सब्सक्राइश था इसलिए मार्केट ने सब्सक्राइश रियक्शन दिया था पहले वाला नीचे आ गया क्योंकि इसके पहले आप देखोगे तो यह जो मार्केट उपर गया था और अल्रेड़े डिसकॉंट किया था कि बीजेपी गोवर्मेंट आएगा उसके बाद भी मार्केट ने रैली किया था लेकिन जो इलेशन कर दिन में मार्केट उपर जाके वापस उसके बाद ब्रेक्जिट में भी 300 पाइंट मार्केट नीचे गया था 100 पाइंट कवर गया था उसके बाद यूएस इलेशन और डिमोनिटाजेशन में मार्केट 500 नीचे गर के कवर हुआ था तो ऐसे जो इवेंट रहते हैं तभी मार्केट के उपर बहुत सारा यह होता है इम्पेक्ट होता है लेकिन गुस्का कितना इम्पेक्ट होसकता है गुजरात है। बहुत बड़ा मूद दे सकता है लेकिन उसके लिए आप कुछ पैरेमेटर्स भी देखके रिसाय करों कि मार्केट क्या करेगा इसी वाई से कि मैंने जैसे कि ट्रेडर्स है इन्वेस्टर्स है या फिर फिचर ऑफ्शन करते हैं उनके लिए क्या एक करना चाहिए क्या स्टें करके 50% अगर मार्केट उपर भी गया तो उनका 50% जो आहे शेस है वह तो उपर जाएंगी निचे आ गया तो जो 50% सेल किया उससे वह लोग रेट में बाई कर सकते जो ट्रेडर्स है और जो एक्सप्रेंस है तो अगर इसमें बड़ा होता है तो उसका बेनिपेट ले सकते ऌut तर्फाट से न्यू डुप से इनको है और ऊपर नीचे ओने का चांसे सा है और नए ट्रेडर को पता निचे लेकिन किसे यह लिए अगर जैसा कि एवेंट है गुज्रा देलिशन का आने वाला अगर ऐसा लगता है कि वह बहुत बड़ा बीग इवेंट होगा लेकिन उसके पहले आपको देखना पड़े का व्लाटिविटी कम होना चाहिए उसके बाद ही क्या होगा बड़ा इवेंट है तो ऐसा अगर कंडिशन है व्लाटिटी इस लो है इवेंट के पहले तो वो कर सकते हैं लॉंग स्टैडल कॉल और पूट एटीम कॉल और पूट बाई कर सकते हैं एक बाजू में बैने के उपर या नीचे मार्केट जाएगा तो कॉल या पूट में उनको बड़ा प्रविट हो सकता है ले जाजा चौदा में हुआ था अगर तो क्या होगा मार्केट डिसकॉंट किया होगा नूज तो क्या होगा ज्यादा मार्केट भागेगा नहीं तो इसको अगर और और वालेटिटि है तो आप शॉर्ट चैडल कर सकते एटियम कॉल और पूट बेस सकते हैं यह जो आजिए आप एह चाहिए और एक मिरा प्रीडिकिस्ट था ऐसा निरे कि ये फाइनली होगा तो आपको एफ्रेट करना है तो बहुत से पिजिए ज्यादा लेज मत लेजिए ज्यादा रिस्क मत लीजिए क्योंकि इवंट तो आते ही रहते हैं आपको मौकिमा मिलेंगे टेड क कर सकता है तो दूस्तों कि थैंक्स फॉर वाचिंग मैं ऐसे वीडियो तो लाते रहूंगा इवन्ट के बारे में या स्टॉक मर्केट के बारे में हमारा चैनल देखते रहे हैं और आपको अगर अड़ास टेकनिकल आलेसिस कोस्ट करना या फिच्वराड ऑफ्शन कोस्ट करन मुंबई थाने में वहां आके आप लाइव मार्केट और या फिर ख्लास्रूम ट्रेनिंग कर सकते हैं अगर थैंक्स पर वाचिंग फिर बाए